क्या question है बेटा आपको expansion दी होगी है क्या दी होगी है बेटा एक्स मैनिस वान ओवर तू एक्स ऐसे है ना बेटा ओल रेस पावर थ्री आप से पूछ रहा है कि यह टार्म फाइंड करनी है जिसका नंबर आप से पूछा पूछ रहा है बेटा टू एन प्लस वान आसे है ना बेटा टर्म को मैंने टी से रेप्लेस कर दिए अब आगे लिखा हुआ तो हमें इसलिए तीर इसकृवर टी सबस्क्रिप्त में क्या लिखा है आपने टू एन प्लस वान इस से आपको लेख रहें क्या आर की वैली किया होगी बेटा 2N होगी के नहीं होगी बिटा और n की वैलियों क्या होगी आपके पास 3N होगी तो जर्नल फार्मूला क्या होता है T R is equal to N R A N minus R और B R T as it is R क्या है बिटा 2N N आपके पास क्या है 3N और ये क्या है 2N है और ये फार्मूले के साथ plus 1 होता है इधर भी plus 1 होता है ठीक है एक ही value क्या है बिटा X और उसकी power क्या हो जाएगी बिटा 3N minus 2N और minus 1 over 2X ठीक है और इसकी power क्या होगी बिटा आप तो नराज होगे बोली नहीं रहे हैं अच्छा देखें बेटा ये आपके पास क्या होगा 3N फैक्टोरियल और ये क्या आजाएगा 2N फैक्टोरियल और ये क्या आजाएगा 3N मैंने और फैक्टोरियल और ये एक्स रेस्ट पावर क्या आजाएगा बेटा एन आजाएगा और मैनस वान रेस्ट पावर 2N एज़े पेटा ठीक है ऐसे है ना बेटा इसमें 2 और एक्स की पावर भी लाइदा करने नीचे है लेकिन आपके पास ये 2E1 है ना तो नेगिरिव साइन तो मेरे खाल में आएगा ही नहीं क्या फ्याला तो इसको अगर हम इग्नोर कर दें तो क्या फर्क है पढ़ता है कुछ एक्स की पावर क्या है गी वेटा यह 2X है ना नीचे ऐसे है ना वेटा 2X की पावर 2N मैंस 1 को आप ना लिखेंगे क्योंके पावर एवन है तो आपके पास क्या होगा आपके पास क्या होगा वान ओवर टू इधर इधर एक्स है ना सिंपल तू रेस्ट पावर एन और यह क्या आजाएगा साथ तू रेस्ट पावर 2N और एक्स रेस्ट पावर 2N ऐसा है कि नहीं है बटा यह सर अच्छा तो यह इसको वान ओवर 2N भी लिख सकते हैं यह आपके पास ऊपर 3N आपके पास क्या आजाएगा बटा इसने मैनस वन की पावर 2N को कैंसल नहीं किया देखें आपके पास क्या है 3N फैक्टोरियल एजट इस ओवर 2N फैक्टोरियल आपके पास क्या है बटा आज इस और यह क्या आजाएगा 7N फैक्टोरियल ऐसे ही है नहीं मैटा एक्स पावर एन आज इस ठीके मैटा और नीचे वाली पावर को उपर लियाएगे तो क्या होगा माइनस टू एन तो यह आपके पास एक्स रेस पावर क्या जाएगा मैनस टू है ठीक है और आपके पास क्या एक बाच जाएगा वान ओवर टू रेस पावर एन ऐसे है ना विटो और अगर देखें इदर हम एन की वैलियो फ्रेक्शन में तो नहीं हो सकती लेकिन एन को अगर नेगटिव हम साइन रहने दें या ना रहने दें कोई फर्क तो नहीं पढ़ता वैसे इवन है ना चैने आच्छा अब आपके पास यह क्या आजाएगा वान ओवर टू एन एजटेस प्री एन फैक्टोरियल एजटेस टू एन फैक्टोरिल एजटेस ठीक है टू एन ना तो तो आपके पास क्या लगेगा यह इसकिया जैंगा थीकैँ उसके बाद आपके पास क्या आ जाएगा आ मैंनेशे जाएंगे तो आपके पास पावर क्या जाएगी और स्टीन क्या जाएगा और यह आपके पास थी न to हैसफ सिह ड़ा जाएगा और अश्यक्राइब आट जैगरें अनसर यह इन आप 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 हमने टू एन प्लस वन्त टाम साइन करने थी यह एन प्लस वन्त थी क्वेश्टन देखें क्वेश्टन ठीक लिए क्या है मैंने टू एन प्लस वांत थी शहां लो फेर को ठीक है आंसर गही है सर आंसर में माइनस वान आ रहे है सर यह फिर अगर टू एन प्लस वन थी तो आर तो टू है नहीं रहेगा उदर आंसर क्या है अच्छा यह देखें ना आप क्वेश्टन पढ़ें ना देखें आपके पास एक ही वैल्यों हमने डिफरेंट ट्रीट करनी है देखें कैसे देखें क्वेश्टन में क्या लिखा हुआ है अच्छा लिखांगर पास क्या है दिखें क्या है तो यहां से घर लेते हैं तो यहां से एजड़ लेते हैं ठीक है एंड का वर्ड है कि ठींगे है बेटा है ने वर्ड नहीं पर एंड का मतलब है एंड से स्टार्ट करेंगे ना एक सेंश्ञ तो यह आपके पास N की value क्या है हमारे पास बेटा वो तो वो ही है 3N है और R की value 2N है और A की value क्या आजाएगी minus 1 over 2X और यह क्या आजाएगा 3 N minus 2N बेटा और B की value क्या आजाएगी बेटा हमारे पास X और whole raise power 2 ऐसा है के नहीं है बेटा ठीक है बच्चे आच्छा यह क्या आजाएगा यह तो अब असान है क्या आजाएगा 3N factorial और नीचे 2N factorial लिख लेंगी बेटा और 7N factorial आजाएगा और यह क्या आजाएगा minus 1 raise power n factorial as it is और नीचे क्या है 2X है तो यह क्या आजाएगा 2 यह इसको यह लिख सकते हैं minus 1 over 2 whole raise power n ठीक है यह इसको अलागी लिख लेंगे पहले whole लिख लेते हैं फिर अलागी लिख लेंगे और यह 1 over x raise power n और यह x raise power 2 ठीक है बेटा आप देखें उपर वाला minus 1 raise power n factorial as it is आगया बेटा और देखें नीचे वाला यह क्या बज़ जागा number 2 n आजाएगा और उसके बाद क्या लिखते हैं factorial लिखते हैं क्या आजाएगा यह 3 n factorial लिख लें ठीक है बटा यह 3 n factorial नहीं तो mistake consider क्योंगे ठीक है बलके 3 n कोई फर्क नहीं परता है कोई mistake नहीं यह 2 n factorial लिख लें और क्या है 7 n factorial ठीक है क्योंको factorial हमेशा multiply हो रहते हैं तो कोई फर्क है नहीं परते हैं आचा और उसके बाद क्या आजागा न आगया और चाह आपके पास रहता है एक्स ये नेगटिव पावर अपर ले आएंगे तो पावर क्या हो जाएगी नेगटिव होगी कि नहीं होगी एक्स पावर टू एंड मैनस लिक सकते हैं कर नहीं हैं कि यह जाँ गैस इन ओवर 2 हैं यह क्या जाँ इन फेक्टॉरियल और शायरा जा